क्या यार मूड ही ऑफ हो गया, मतलब दिल ही तोड़ दिया आज तो। लगा नहीं था कि इंडिया श्रीलंका से हार जाएगी और वो भी इतने इंपॉर्टेंट मैच में, तो मतलब बहुत ही अजीब लग रहा है, वो भी एंड में और वो भी बाईस के देखे। मतलब अगर एक तो पहले तो ऋषभ पंत से वो थ्रो नहीं लगी और फिर आ, मुझे नहीं लगता अर्शदीप को थ्रो करने की ज़रूरत थी। एक रन तब भी था, सुपर ओवर के चांसेस तब भी थे और उन्नीसवां ओवर बहुत ही गंदा गया। भुवी ने बहुत रन दिए, सेम पाकिस्तान वाली चीज़ें, सेम प्रिडिक्टेबल लाइंस पर बॉलिंग करना, वाइड्स मतलब ऐसे टाइम पे पहले इतने कम रन थे और वाइड्स डाल देना, तो यार बड़ा ही मतलब मूड ऑफ हो गया। अब ऑलरेडी अब समझो बाहर ही हैं एशिया कप से, क्योंकि पाकिस्तान को अब अपने दोनों मैच हारने हैं श्रीलंका से और अफगानिस्तान से, जो बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि अफगानिस्तान से तो आ, लगता है जीत ही जाएगी और इवन श्रीलंका से भी पाकिस्तान जो है जीत जाएगी। तो क्या गलत हो रहा है? तो सबसे पहले तो यार यही चीज़ थी कि रवि बिश्नोई जिसने लास्ट मैच में सबसे अच्छी बॉलिंग करी, आपको पता है कि विकेट ड्राई है, कमेंटेटर्स पिच रिपोर्ट हर जगह बता रहे थे विकेट ड्राई है और स्पिनर्स को मदद मिलेगी, चहल को इतनी टर्न मिल रही थी, अगर बिश्नोई यहाँ पर खेलते तो मुझे लगता है उन्हें ही बहुत अच्छी टर्न मिलती और ये मैच जो है वो हमारा था। लेकिन दीपक हुड्डा, अगर आपको खिलाना है, दीपक हुड्डा बहुत टैलेंटेड खिलाड़ी है, लेकिन दीपक हुड्डा अगर खेल रहा है तो वो मुझे लगता है वन डाउन सेकंड डाउन या इवन ओपन करवाओ, क्योंकि उतने में तो अगर इतनी नीचे दीपक हुड्डा बैटिंग करता है उतनी तो अश्विन भी कर गया था बैटिंग आज, है ना, तो उतने दस पंद्रह रन तो अश्विन भी बना देता है। और हमें एक एक्स्ट्रा बॉलर की ज़रूरत थी, आज भी जब पिटाई हो रही है तो हमें वही पांच बॉलर यूज़ करने पड़ रहे हैं और दीपक हुड्डा से आज भी बॉलिंग नहीं करवाई गई। तो यार बहुत मतलब बहुत बुरा लग रहा है, क्योंकि ऐसे तो यार हम हम बात कर रहे हैं टूर्नामेंट जीतने की, पिछले हम पिछले कुछ टूर्नामेंट में तो हम फाइनल्स तक भी नहीं पहुंच पा रहे हैं। मतलब सबसे रिचेस्ट बोर्ड है और सबसे ज़्यादा टैलेंटेड खिलाड़ी हमारे पास हैं और साथ के साथ इतनी फैसिलिटीज़ हैं, बट रिजल्ट नहीं आ रहा है। तो ना बहुत as a cricket lover, as a team lover बहुत बुरा लग रहा है। और आपको क्या लगता है? पहले तो मुझे लगता है रन्स ही कम बने, मतलब कि स्टार्टिंग में शायद हमने थोड़ा हल्के में ले लिया, स्टार्टिंग में ही कि थोड़ा ताबड़तोड़ खेलेंगे और विकेट स्टार्टिंग में ही जल्दी गिर गए। विराट का भी शॉट जो है वो बहुत अच्छा तो नहीं था, लेकिन ठीक है, बट फिर रोहित शर्मा ने बहुत अच्छी इनिंग्स खेली, जिसकी वजह से जो है टीम ने जो है काफ़ी हद तक पकड़ लिया। सूर्य कुमार की और यहाँ पर रोहित शर्मा की पार्टनरशिप बहुत अच्छी थी, लेकिन वही जैसे ही फिर विकेट गिरा तो वही हुआ कि हर लास्ट मैच की तरह, पाकिस्तान वाले मैच की तरह, कि जहां लग रहा था कि यार एक सौ अस्सी, एक सौ नब्बे बन जाएंगे और वो नहीं हो पाया, क्योंकि फिर विकेट्स गिरने लगे और जो भी आया उसने बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन नहीं करा, विकेट्स लगातार गिरते गए। और श्रीलंका की बात करें तो यार बैटिंग बहुत तगड़ी करी है, मतलब कि ये तो चहल ने था कि जो वापसी करवा दी, वरना ऐसा लग रहा था कि इंडिया बहुत आसानी से हारेगी, क्योंकि जिस तरह निसंका खेला, जिस तरह कुशल मेंडिस खेला, पिटाई तो करी करी, रिस्पॉन्सिबल पिटाई करी, ऐसा नहीं कि आड़े शॉट मारे, लेकिन चहल ने वाकई में बहुत अच्छी बॉलिंग करी और जो है कमबैक कराने वाला चहल ही था। अगर साथ में आप बिश्नोई होता ना तो गारंटी ये मैच है कि हम हार जाते, पक्का था ये वाला मैच जो है जीता जीता मैच था अगर यहाँ पर बिश्नोई इस विकेट पे होता, क्योंकि वो भी विकेट्स निकालता है। चहल का एक ओवर और होता ना, चहल और विकेट निकाल सकता था जिस हिसाब से बॉल टर्न हो रही थी। लेकिन फिर वही बात है कि शानका खतरनाक खिलाड़ी, राजा पक्षा खतरनाक खिलाड़ी चल गए। फिर एंड में यार समझ नहीं आया कि लास्ट मैच में जब 1900 ओवर भुवनेश्वर कुमार की इतनी पिटाई हुई थी तो क्या हम अर्शदीप के साथ जा सकते थे? आ, क्योंकि और ऊपर से वाइड जितनी आ गई उसमें भी दो बॉल वाइड की आ गई, तो समझ के बाहर था। और फिर एंड में अर्शदीप ने बॉलिंग बहुत अच्छी करी, लेकिन आ, वही है कि थ्रो ना करते तो शायद कुछ हो जाता। बस अब वही है जो पिछले काफ़ी टूर्नामेंट्स में हो रहा है, हम यही सोचते रह जाते हैं काश ये हो जाता या वो हो जाता। खैर क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये रह जाता है कि यार हम क्यों टूर्नामेंट नहीं जीते। मतलब इंडिया की टीम अगर आप देखो रैंकिंग वाइज अगर आप देख लो, टॉप पे टी ट्वेंटी की बेस्ट रैंकिंग टीम हम है, लेकिन टूर्नामेंट्स एक हमारे पास नहीं जीत रहे हैं, तो क्या गलत हो रहा है, मतलब क्या बोलें। तो कमेंट करके आप भी बताओ हम क्या लगता है कि कहाँ पर गलती हो रही है। और ऐसे तो यार वर्ल्ड कप जो इस बार ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है ना, वो कैसे जीता जाएगा। तो कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से ये मैच जो है कहाँ पर हम हारे। मेरे हिसाब से तो पहले टॉस बहुत इंपॉर्टेंट रहता है यहाँ पर यूएई में, दुबई में, ठीक है, तो टॉस जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है यूएई में। साथ के साथ जो है बिश्नोई का सिलेक्शन, बिश्नोई को ड्रॉप नहीं करना चाहिए था क्योंकि बिश्नोई श्रीलंका के अगेंस्ट अच्छा कर सकता था। लास्ट मैच में भी सबसे अच्छी बॉलिंग जो है बिश्नोई ने करी। खैर उम्मीद करते हैं अब कि पाकिस्तान जो है कल अब अफगानिस्तान से भी हार जाए और फिर श्रीलंका से भी हार जाए, जो मुझे तो पॉसिबल नहीं लग रहा है, लेकिन उम्मीद कर सकते हैं। क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान जो अपने दोनों मैच हार जाएगा और अभी भी कुछ हो सकता है इस टूर्नामेंट में चमत्कार? यही चीज़ बुरी है कि पिछले वर्ल्ड कप में भी हमें यही पहले ही हारने के बाद यही था कि अब ये इससे हार जाए वो उससे हार जाए, और वही चीज़ सेम रिपीट हो रही है, तो बड़ा बुरा लग रहा है। तो आप भी अपने कमेंट करके बताइए कि क्या गड़बड़ हुई और क्या आपको हिसाब से इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो इसलिए बनाई है क्योंकि बहुत सारे आपके मैसेजेस आ जाते हैं आ, के डिस्कशन के या फिर क्या गलत हो रहा है क्या नहीं, तो एक एक का रिप्लाई करना कई बार मुश्किल हो जाता है। इसी वजह से वीडियो बनाई है ताकि हम यहाँ पर डिस्कस कर सकें। आ, तो कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। यहीं पर आपको फैंटेसी टीम्स मिलती है, Dream11 की हो या दूसरी ऐप्स की हो, सब आपको यहीं पर मिलता है, मैच प्रीव्यू वीडियोस वगैरह भी। सो लिंक मैं टेलीग्राम चैनल का डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, उसी के थ्रू ज्वाइन करिएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स हमारे काफ़ी सारे हैं। आ, साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन दबा सकते हैं, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी।